हेलो दोस्तों, तो आज हम बात करेंगे HEREDITARY SPHEROCYTOSIS के बारे में, है ना। तो HEREDITARY SPHEROCYTOSIS हमारी कैसी डिजीज़ होती है? ये हमारी ऑटोसोमल डोमिनेंट होती है ना। कैसी डिजीज़ होती है? Autosomal dominant. उसके बाद हमारा क्या होता है, जो हमारी नॉर्मल आरबीसीज होती है उसकी सरफेस पर हमारे बहुत सारे प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं ना। तो हमारे बहुत सारे प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं। तो इन प्रोटीन के हमारे नाम क्या क्या होते हैं? प्रोटीन हमारे प्रेजेंट होते हैं जो कि हमारी मेम्ब्रेन होती है आरबीसीज की, है ना, मेम्ब्रेन ऑफ आरबीसी। तो हमारे इसमें बहुत सारे प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं। तो ये प्रोटीन हमारे कौन-कौन से होते हैं? तो हमारा होता है पैलेडिन, तो हमारा होता है पैलेडिन। उसके बाद हो गया हमारा स्पेक्ट्रिन, उसके बाद हो गया हमारा एंकायरिन। तो हमने देखा कि हमारे प्रोटीन प्रेजेंट होते हैं मेम्ब्रेन में, किसकी? आरबीसी की। तो इनको बोला जाता है पैलेडिन होता है, स्पेक्ट्रिन होता है, एंकायरिन होता है और हमारा बैंड थ्री होता है ना। तो हमारा बैंड थ्री रहने वाला है। तो पैलेडिन, स्पेक्ट्रिन, एंकायरिन और बैंड थ्री, ये जो हमारे जो प्रोटीन होते हैं ये हमारे सरफेस ऑफ द आरबीसी में प्रेजेंट होते हैं। अब उसके बाद हम पहले यहाँ पे दो क्वेश्चन लिखते हैं कि अगर हमारा डिफेक्ट प्रेजेंट है, डिफेक्ट प्रेजेंट इन एंकायरिन, तो हमारा डिजीज़ को क्या बोला जाएगा? डिफेक्ट प्रेजेंट इन एंकायरिन, तो हमारा डिजीज़ का नाम क्या होता है? और अगर हमारा डिफेक्ट प्रेजेंट होता है इन स्पेक्ट्रिन, तो उसको क्या बोला जाएगा? डिफेक्ट प्रेजेंट इन स्पेक्ट्रिन। तो हम लिखते हैं कि अगर हमारे पेशेंट में एंकायरिन का डिफेक्ट है ना, डिफेक्ट प्रेजेंट इन एंकायरिन, तो हमारे पेशेंट को क्या बोला जाएगा? एंकायरिन के डिफेक्ट की वजह से हमारे पेशेंट को होता है HEREDITARY SPHEROCYTOSIS, जो हम डिसीज पढ़ रहे हैं ना, HEREDITARY SPHEROCYTOSIS। तो इसमें हमारा किस चीज़ का डिफेक्ट होता है? एंकायरिन का डिफेक्ट होता है। उसके बाद हो गया अगर हमारे पेशेंट में डिफेक्ट प्रेजेंट है स्पेक्ट्रिन का, अगर हमारा स्पेक्ट्रिन में डिफेक्ट प्रेजेंट है तो इसको क्या बोला जाता है? हमारा HEREDITARY ELLIPTOCYTOSIS, HEREDITARY ELLIPTOCYTOSIS, है ना। तो हमारा क्या बोला जाता है? HEREDITARY ELLIPTOCYTOSIS। तो हमने पढ़ा कि ये हमारी कैसी डिजीज़ होती है, ऑटोसोमल डोमिनेंट होती है। प्रोटीन हमारे कौन-कौन से प्रेजेंट होते हैं? बैंड थ्री होता है, पैलेडिन होता है, स्पेक्ट्रिन होता है, एंकायरिन होता है ना। उसके बाद हमारे यहाँ पे डिफेक्ट प्रेजेंट है एंकायरिन में, तो हम इसको पैथोजेनेसिस लिखते हैं, पैथोजेनेसिस। तो पैथोजेनेसिस में हमने देखा कि हमारे यहाँ पे क्या प्रेजेंट है, डिफेक्ट प्रेजेंट है किसमें? एंकायरिन में, डिफेक्ट प्रेजेंट इन एंकायरिन। अब हमारे पेशेंट में एंकायरिन का डिफेक्ट प्रेजेंट है, तो ये जो एंकायरिन होता है ये हमारा नॉर्मली क्या करता है, ये हमारा रिस्पॉन्सिबल होता है for the flexibility of RBC, है ना। तो अब हमारा क्या होगा, एंकायरिन है नहीं, डिफेक्टिव हो गया, तो उसकी वजह से हमारी क्या होगी, जो आरबीसी होगी उसकी फ्लेक्सिबिलिटी चली जाएगी, है ना। तो आरबीसी हमारी कैसी हो जाएगी, रिजिड हो जाएगी। कैसी हो जाएगी? रिजिड आरबीसी हो जाएगी। और ये जो हमारी रिजिड आरबीसी होती है हमारी क्या हो जाएगी, ट्रैप हो जाएगी स्प्लीन में, है ना। तो ये हमारी ट्रैप्ड हो जाएगी स्प्लीन में।
ट्रैप्ड इन स्प्लीन। जो हमारे स्प्लीन के मैक्रोफेजेस होते हैं ये हमारे इन रिजिड आरबीसीज को क्या कर देंगे, किल कर देंगे। तो हमारे पेशेंट में क्या देखने को मिलता है यहाँ पे, एक्स्ट्रा वेस्कुलर हीमोलाइसिस, है ना, एक्स्ट्रा वेस्कुलर हीमोलाइसिस। तो हमारे पेशेंट में देखने को मिलता है एक्स्ट्रा वेस्कुलर हीमोलाइसिस। तो हमने देखा कि हमारा डिफेक्ट प्रेजेंट है एंकायरिन में। एंकायरिन हमारा रिस्पॉन्सिबल होता है फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ आरबीसी के लिए। एंकायरिन है नहीं तो फ्लेक्सिबिलिटी हमारी आरबीसी खत्म हो जाएगी, तो हमारी आरबीसी हो जाएगी रिजिड और ये हमारी ट्रैप हो जाएगी स्प्लीन में, जो हमारे मैक्रोफेजेस होते हैं ना, मैक्रोफेजेस, ये हमारे क्या करेंगे, खा जाएंगे इन आरबीसीज को। तो eaten up by eaten these RBCs. तो हमारे पेशेंट में देखने को मिलेगा एक्स्ट्रावेस्कुलर हीमोलाइसिस, है ना। उसके बाद हमारे पेशेंट में क्लिनिकल फीचर्स क्या देखने को मिलेंगे, तो क्लिनिकल फीचर्स में हमारे पेशेंट में देखने को मिलता है, सबसे पहले देखने को मिलता है एनीमिया, है ना। उसके बाद हमारे पेशेंट में यहाँ पे देखने को मिलता है जॉन्डिस। ये जो जॉन्डिस रहने वाला हमारा कैसा जॉन्डिस होता है, ये पैथोलॉजिकल जॉन्डिस होता है ना, पैथोलॉजिकल जॉन्डिस। तो जो हमारा पैथोलॉजिकल जॉन्डिस होता है ये हमारा कब प्रेजेंट करता है, पैथोलॉजिकल जॉन्डिस हमारा प्रेजेंट करता है विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स, है ना, within twenty four hours birth के। तो इसको बोला जाता है हमारा पैथोलॉजिकल जॉन्डिस। तो हमारे पेशेंट को एनीमिया है और हमारा क्या दिया हुआ है, जॉन्डिस दिया हुआ है, जो कि हमारा है pathological jaundice within twenty four hours of the birth, है ना। उसके बाद हमारे पेशेंट में यहाँ पे जो आरबीसीज है वो हमारे सारे कहाँ पे जाके डिस्ट्रॉय हो रहे हैं, स्प्लीन में जाके डिस्ट्रॉय हो रहे हैं ना। तो स्प्लीन का हमारा, अ, काम करने की कैपेसिटी बढ़ी हुई है, तो हमारे पेशेंट में क्या देखने को मिलेंगी, स्प्लीनोमेगैली देखने को मिलेगी, है ना, क्योंकि हमारा वर्कलोड बढ़ा हुआ है किसका, स्प्लीन का। तो हमारे पेशेंट में देखने को मिलेगा स्प्लीनोमेगैली। उसके बाद हो गया, अब हमारे इस पेशेंट में क्या देखने को मिलते हैं, गोल स्टोन्स देखने को मिलते हैं, पिगमेंटेड गोल स्टोन्स, है ना। आप बताओ मेरे को ये कैसे कलर के होंगे, पिगमेंटेड गोल स्टोन्स। तो HEREDITARY SPHEROCYTOSIS में हमारे पेशेंट में देखने को मिलते हैं पिगमेंटेड गोल स्टोन्स, जो कि हमारे कैसे होते हैं, ब्लैक इन कलर के, ब्लैक इन कलर के, है ना। तो एनीमिया हो गया, जॉन्डिस हो गया, उसके बाद हो गया हमारा स्प्लीनोमेगैली और पिगमेंटेड गोल स्टोन्स जो कि हमारे रहने वाले हैं ब्लैक इन कलर के, है ना। उसके बाद हम इस पेशेंट का डायग्नोसिस कैसे बनाते हैं, डायग्नोसिस, तो डायग्नोसिस बनाने के लिए हम यहाँ पे देखेंगे पेरिफेरल ब्लड स्मीयर और सीबीसी, है ना, कंप्लीट ब्लड काउंट। तो पेरिफेरल ब्लड स्मीयर और सीबीसी कंप्लीट ब्लड काउंट। तो पेरिफेरल ब्लड स्मीयर में हमारे यहाँ पे क्या देखने को मिलते हैं, स्पेरोसाइट्स देखने को मिलते हैं ना, स्पेरोसाइट्स। ये हमारे क्या होते हैं, ये हमारे स्मॉलर आरबीसीज होते हैं ना, स्मॉलर इन साइज, और इनमें हमारा क्या होता है, जो हमारा सेंट्रल पैलर होता है वो हमारा मिसिंग होता है, लैक ऑफ सेंट्रल पैलर, है ना। तो हमारा लैक होता है सेंट्रल पैलर का। तो हम देखेंगे ये जो हमारे स्पेरोसाइट्स होते हैं ना, ये हमारे स्पेरोसाइट्स है, ये हमारे छोटे होते हैं साइज में, और इनके अंदर जो हमारा सेंट्रल पैलर होता है वो हमारा मिसिंग होता है ना। जो हमारी नॉर्मल आरबीसीज होती है उसमें हमारा क्या होता है, वन थर्ड हमारा सेंट्रल पैलर प्रेजेंट होता है, बट हमारा स्पेरोसाइट में क्या होता है, ये जो सेंट्रल पैलर होता है ये हमारा मिसिंग होता है और आरबीसी हमारे छोटे साइज के हो जाते हैं, तो इनको बोला जाता है स्पेरोसाइट्स, है ना। तो HEREDITARY SPHEROCYTOSIS, तो हमारी एक फाइंडिंग देखने को मिलती है स्पेरोसाइट। उसके बाद हो गया इस पेशेंट में हमारा हीमोग्लोबिन क्या कर जाता है, डिक्रीज कर जाता है ना। और एलडीएच के लेवल हमारे कैसे हो जाएंगे, एलडीएच के लेवल्स हमारे इंक्रीज़ कर जाते हैं। उसके बाद हमारे बिलीरुबिन के लेवल यहाँ पे कैसे होते हैं, इंक्रीज़ कर जाते हैं ना, क्योंकि हमारा हीमोलाइसिस हो रहा है, तो बिलीरुबिन के लेवल्स हमारे यहाँ पे इंक्रीज़ कर जाते हैं। उसके बाद हमारे यहाँ पे रेटिकुलोसाइट काउंट पे क्या असर पड़ेगा, रेटिकुलोसाइट काउंट, तो हमारे पेशेंट का जो रेटिकुलोसाइट काउंट होता है ये हमारा इंक्रीज़ कर जाता है। तो मेनली हमने यहाँ पे देखा कि हमारे पेशेंट में स्पेरोसाइट्स देखने को मिलेंगे, हीमोग्लोबिन डिक्रीज़ है, एलडीएच के लेवल हमारे इंक्रीज़ कर जाएंगे, बिलीरुबिन के लेवल्स हमारे इंक्रीज़ कर जाएंगे और रेटिकुलोसाइट काउंट हमारे इंक्रीज़ कर जाएगा। उसके बाद हम यहाँ पे पैरामीटर देखते हैं, M C H, M C V और हमारा हो गया एम सी एच सी, है ना। उसके बाद हमने देखा जो हमारा एम सी वी होता है, है ना, एम सी वी, तो हमारा एम सी वी इस पेशेंट में क्या कर जाता है, डिक्रीज़ कर जाता है। जबकि जो हमारे एम सी एच के लेवल होते हैं हमारे कैसे होते हैं, नॉर्मल होते हैं। अगर हमारे पेशेंट में एम सी वी की वैल्यू डिक्रीज़ कर जाएंगी, है ना, तो हमारे पेशेंट में एम सी एच सी की वैल्यूज़ इंक्रीज़ कर जाती है, ठीक है। तो हमारे क्या होता है, एम सी वी की वैल्यूज़ हमारी डिक्रीज़ हो जाएंगी और एम सी एच सी की वैल्यूज़ हमारी इंक्रीज़ कर जाती है, ठीक है। तो इसलिए हमारा नॉर्मोग्राम में क्या लिखा होता है, right shift in normogram, right shift in normogram, है ना। तो हमारी राइट शिफ्ट लिखी होती है किसमें, नॉर्मोग्राम में। तो हमने देखा कि स्पेरोसाइट्स देखने को मिलते हैं और हमारा एमसीवी की वैल्यूज़ हमारी कैसी होती है, डिक्रीज़ कर जाती है, तो हमारी एमसीएचसी की वैल्यू इंक्रीज़ कर जाती है। तो हमारा लिखा होता है राइट शिफ्ट इन नॉर्मोग्राम। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे सेंसिटिव टेस्ट हमारा क्या होता है, what is the sensitive test for hereditary spherocytosis. तो हमारा सेंसिटिव टेस्ट हमारा क्या होता है हेरिडिटरी स्पेरोसाइटोसिस के लिए, ओस्मोटिक फ्रेजिलिटी टेस्ट, है ना, ओस्मोटिक फ्रेजिलिटी टेस्ट, नेस्ट्रोफ लिख सकते हैं ना। तो हमने देखा कि सेंसिटिव टेस्ट हमारा क्या होता है, ओस्मोटिक फ्रेजिलिटी टेस्ट। बट हमारा ओस्मोटिक फ्रेजिलिटी टेस्ट अगर ऑप्शन में ना दिया हो तो हमारा क्या, तो हम आंसर यहाँ पे क्या लगा सकते हैं, तो हम यहाँ पे आंसर लगा सकते हैं osmotic gradient ektacytometry, osmotic gradient ektacytometry, है ना। तो सेंसिटिव टेस्ट हमने देखा कौन सा होता है, ओस्मोटिक फ्रेजिलिटी टेस्ट, नेस्ट्रोट बोल सकते हैं। और हमारा अगर ये ऑप्शन में ना दिया हो तो दूसरा हमारा सेकंड बेस्ट आंसर हमारा क्या होता है, ये हमारा होता है ओस्मोटिक ग्रेडियंट इक्टासाइटोमेट्री, है ना। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे जो हमारी ओस्मोटिक फ्रेजिलिटी होती है ये हमारे पेशेंट में क्या करेगी, इंक्रीज करती है या डिक्रीज करती है। आप मेरे को बताओ, हेरिडिटरी स्पेरोसाइटोसिस, तो सबसे पहले नाम लिखते हैं ना, हेरिडिटरी स्पेरोसाइटोसिस। तो हेरिडिटरी स्पेरोसाइटोसिस में हमारा क्या होता है, एच पे ध्यान देंगे, है ना। तो एच का मतलब हो गया हाई, है ना। तो हमारे पेशेंट में क्या करती है, इंक्रीज कर जाती है क्या, ओस्मोटिक फ्रेजिलिटी। तो हमारे पेशेंट में इंक्रीज कर जाती है ओस्मोटिक फ्रेजिलिटी।
इंक्रीज ऑस्मोटिक फ्रेजिलिटी। तो ऐसे याद रखेंगे HEREDITARY SPHEROCYTOSIS का जो हमारा एच होता है, है ना, एच से हम याद रखेंगे हाई होती है, तो HEREDITARY SPHEROCYTOSIS में हमारी ऑस्मोटिक फ्रेजिलिटी इंक्रीज कर जाती है ना। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे कि हमारा स्पेसिफिक टेस्ट क्या होता है, what is the specific test for HEREDITARY SPHEROCYTOSIS। तो हमारा स्पेसिफिक टेस्ट क्या होता है हमारा HEREDITARY SPHEROCYTOSIS के लिए, फ्लो साइटोमेट्री होता है ना, फ्लो साइटोमेट्री होता है। अब हमारा एक क्वेश्चन आया यहाँ पे कि हमारी कौन सी स्टेन यूज़ की जाती है flow cytometry based diagnosis of HEREDITARY SPHEROCYTOSIS के लिए। तो stain which is used for flow cytometry based diagnosis, है ना, flow cytometry based diagnosis of HEREDITARY SPHEROCYTOSIS। तो हमारी कौन सी स्टेन यूज़ की जाती है flow cytometry based diagnosis of HEREDITARY SPHEROCYTOSIS के लिए, बताओ हमारी कौन सी यूज़ की जाती है। ये हमारी होती है इओजिन फाइव मेलेनाइड, है ना, eosin five melaninide, eosin five melaninide. तो ये हमारी स्टेन होती है जो कि हमारी यूज़ की जाती है flow cytometry based diagnosis of HEREDITARY SPHEROCYTOSIS के लिए। अब हमारे पेशेंट में क्या हो रहा है, जो हमारे आरबीसी है वो हमारे सारे कहाँ पे जाके डिस्ट्रॉय हो रहे हैं, स्प्लीन में जाके डिस्ट्रॉय हो रहे हैं। तो हमारा ट्रीटमेंट क्या रहने वाला है, हम स्प्लीन को, स्प्लीन को रिमूव कर देंगे, है ना। तो इसको क्या बोला जाता है, इलेक्टिव स्प्लेनेक्टमी। क्या बोला जाता है, इलेक्टिव स्प्लेनेक्टमी, है ना। तो हम यहाँ पे स्प्लीन को क्या कर देंगे, रिमूव कर देंगे, तो इलेक्टिव स्प्लेनेक्टमी बोला जाता है इसको। जो हमारा स्प्लीन होता है ये हमारा क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है कैप्सुलेटेड ऑर्गेनिज्म से। तो अगर हम स्प्लीन को रिमूव कर देंगे तो हमारे पेशेंट में बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स के इन्फेक्शन बढ़ जाते हैं, जैसे कि हमारा न्यूमोकोकस हो गया, है ना। तो हमें इस पेशेंट को हमारे क्या देनी पड़ती है, वैक्सीन देनी पड़ती है, है ना, कि हमारे पेशेंट को इन्फेक्शन ना हो। जैसे कि हमारी देनी पड़ती है न्यूमोकोकल वैक्सीन हो गया, मेनिंजोकोकल वैक्सीन हो गया, इन्फ्लुएंजा वैक्सीन हो गया। तो ये सब हम वैक्सीन दे देते हैं आफ्टर the splenectomy कि हमारे पेशेंट में जो इन्फेक्शन के चांसेस होते हैं वो डिक्रीज हो जाए। अब हमारी यहाँ पे दो फाइंडिंग देखने को मिलती है, एक तो हमारी होती है कैबोट रिंग और हमारा हो गया Howell Jolly bodies, Howell Jolly bodies. तो हमारी कैबोट रिंग कैसी दिखती है, तो कैबोट रिंग हमारी आरबीसी में इस टाइप की दिखती है ना, इस टाइप की हमारी आरबीसी में कैबोट रिंग दिखती है। या फिर हमारी ये कैसी शेप ले लेती है, एट की शेप ले लेती है, तो इसको बोला जाता है कैबोट रिंग। तो देखेंगे कैसी दिखती है, तो ये हमारी है कैबोट रिंग, है ना, ये रही हमारी कैबोट रिंग। तो इसके अंदर हमने देखा कि हमारा इस टाइप से देखने को मिल रहा है ना, तो ये हमारी है कैबोट रिंग, ठीक है। तो हमने देखा कि ये हमारी प्रेजेंट है कैबोट रिंग। उसके बाद हो गया हमारे पेशेंट में हमने क्या देखने को मिला, होवल जोली बॉडीज़, है ना। तो ये हमारी होती है होवल जोली बॉडीज़, ये हमारे रिमेनेंट प्रेजेंट होते हैं न्यूक्लियाई के, जो कि हमारे देखने को मिलते हैं आरबीसीज में। इसको क्या बोला जाता है, होवल जोली बॉडीज़। तो हमने देखा कि कैबोट रिंग और होवल जोली बॉडीज़ ये हमारे किस पेशेंट में देखने को मिलती है, स्प्लेनेक्टमाइज पेशेंट में, है ना, जिसका स्प्लीन ना हो, स्प्लेनेक्टमाइज पेशेंट में देखने को मिलती है ना, या फिर बोल सकते हैं एस्प्लीनिया, है ना। तो स्प्लेनेक्टमाइड पेशेंट में हमारी देखने को मिलती है, ठीक है। स्प्लेनेक्टमाइज पेशेंट में हमारी क्या देखने को मिलती है, कैबोट रिंग और होवल जोली बॉडीज देखने को मिलती है। अब हम यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं कि अगर हमारे पेशेंट को HEREDITARY SPHEROCYTOSIS है और हमारे पेशेंट को अगर इन्फेक्शन हो जाए किसका, ह्यूमन पार्वोवायरस बी नाइनटीन का, ह्यूमन पार्वोवायरस बी नाइनटीन, तो अगर हमारा ह्यूमन पार्वोवायरस बी नाइनटीन का इन्फेक्शन हो जाएगा HEREDITARY SPHEROCYTOSIS के पेशेंट को, तो हमारा क्या हो जाता है, पेशेंट को ए प्लास्टिक क्राइसिस हो जाता है ना, ए प्लास्टिक क्राइसिस हो जाता है। तो एक बार छोटा सा रिवीजन करेंगे। ट्रीटमेंट हमारा क्या है, इलेक्टिव स्प्लेनेक्टमी। उसके बाद स्पेसिफिक टेस्ट हमारा क्या है, फ्लो साइटोमेट्री बेस्ड डायग्नोसिस। उसके बाद जो हमारी स्टेन यूज़ की जाती है इसको बोला जाता है हमारा इओसिन फाइव मेलेनाइट। उसके बाद जो हमारी ओस्मोटिक फ्रेजिलिटी रहने वाली है ये हमारे पेशेंट में इंक्रीज कर जाती है ना। अगर ओस्मोटिक फ्रेजिलिटी अगर हमारी ऑप्शन में ना दी हुई है तो हम क्या लगा सकते हैं, ओस्मोटिक ग्रेडियंट इक्टासाइटोमेट्री। एमसीवी की वैल्यू हमारी डिक्रीज होती है और एमसीएचसी की वैल्यूज हमारी इंक्रीज कर जाती है। पेरिफेरल ब्लड स्मीयर में हमारे देखने को मिलते हैं स्पेरोसाइट्स, ये हमारे क्या होते हैं, स्मॉलर आरबीसी होते हैं जिनका हमारा लैक होता है सेंट्रल पैलर, है ना। उसके बाद हो गया हमारे पेशेंट में जॉन्डिस देखने को मिलता है, स्प्लीनोमेगैली और पिगमेंटेड गोल स्टोन्स, है ना। और HEREDITARY SPHEROCYTOSIS हमारी क्या होती है, ऑटोसोमल डोमिनेंट कंडीशन होती है और यहाँ पे हमारा डिफेक्ट प्रेजेंट होता है कि इसमें एंकायरिन में डिफेक्ट प्रेजेंट होता है ना। तो ये हमारा छोटा सा टॉपिक था, तो आप इसको देखोगे तो अच्छे से समझ आएगा आपको, है ना। Thank you.